हेलो एवरीवन एंड welcome आज के हमारे इस वीडियो में। इस वीडियो में हम देखेंगे कि डीपीएफ जैसे अभी आप देख रहे हो एक ज़्यादा चोक है और एक कम चोक है। तो डीपीएफ जैसे ये है, ये पूरा देखिए पूरा एकदम कार्बन से जो है चोक पड़ा हुआ है। अभी होता क्या है कि जब आप ये गाड़ी को चला रहे हो तो उस समय क्या होता है, बहुत सारा कार्बन और सूट पार्टिकल जो है अपना जो इंजन में बनता है, चैम्बर्स में बनता है डीजल के ब्लास्ट होने से, तो वो सारा का सारा टर्बो में जाता है, वहाँ से फिर silencer से होकर के निकलता है। तो अब वो silencer में यहाँ पे कैटालिटिक कन्वर्टर लगा हुआ है, डीपीएफ लगा हुआ है, तो वहाँ पे वो जमा होता है। डीपीएफ का काम है कार्बन पार्टिकल को ऐश में बदल देना, राख में बदल देना। तो इस वजह से उसमें कार्बन पार्टिकल जो है धीरे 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 समय के साथ जमा हो जाता है। पर उसको जो कार्बन पार्टिकल जो जमा हुआ है उसको हटाने के जो उसको हटाने के लिए जो प्रोसेस चलता है उसे हम कहते हैं REGENERATION. अब REGENERATION आपके तीन तरीके से होता है कि एक तो व्हीकल अपने आप चलते चलते REGENERATION प्रोसेस चालू करता है, ठीक। तो उस समय क्या होता है, टेम्परेचर इतना ज़्यादा पहुंच, पहुंच जाता है कि इस डीपीएफ में जो अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा है उसमें अपने आप ही कार्बन पार्टिकल जल के सूट में बदल जाता है। दूसरा जो तरीका है वो ये होता है कि गाड़ी जो है आप अपने सर्विस स्टेशन पे ले जाएं और सर्विस स्टेशन पे जो भी, जैसे टाटा की गाड़ी है या महिंद्रा की गाड़ी है, तो सर्विस स्टेशन पे आप ले गए, वहाँ पे जो भी उनके पास स्कैनर है कंपनी से, वो स्कैनर लगा करके वो REGENERATION प्रोसेस वहाँ पे वो चालू करेंगे। उस प्रोसेस में लगभग आधा घंटा तकरीबन लगेगा, क्योंकि डीज़ल का इस्तेमाल करके टेम्परेचर silencer का जो है वो छः सौ साढ़े छः सौ डिग्री सेल्सियस पहुंचाया जाता है और उसी टेम्परेचर पे REGENERATION प्रोसेस हमारा सफल। तो ये दो तरीके हुए। एक आखिरी तरीका ये कि थर्ड प्रोसेस भी हमने कर लिया, सर्विस कंपनी में ले जा कर के हमने करवा दिया सारा स्कैनर से, पर नहीं हुआ तो ये डीपीएफ खुलता है और खुलने के बाद इसके लिए एक मशीन बनाई गई है जिसमें प्रेशर से केमिकल को जो है इसके अंदर से बहाया जाता है, हवा और उस केमिकल का मेल जोल करके प्रेशर दोनों को दिया जाता है और फिर वो जब केमिकल इसमें से निकलता है तो कार्बन को इसमें से वॉश, वॉश आउट कर देता है अच्छे से। तो फिर ये डीपीएफ जो हमारा क्लीन हो जाता है और दोबारा से रीयूज़ करने के लिए एकदम रेडी हो जाता है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम देखेंगे कि वो प्रोसेस जो है किस तरीके से किया जाता है। दो तरीके के डीपीएफ होते हैं, एक तो ये ड्रम टाइप है जो अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, और एक होता है ट्यूब टाइप, मतलब ये आपको ऐसी परत नहीं दिखाली, उसमें जैसे मोटरसाइकिल का silencer ऐसे बाहर निकला रहता है या आम ट्रकों में जो silencer निकला रहता है केवल एक ट्यूब सी निकली रहती है, तो उस तरीके से इनलेट और आउटलेट होते हैं। तो चलिए आगे की वीडियो में देखते हैं कि ये प्रोसेस किस तरीके से संभव किया जाता है।